हलो और वेलकुम तो टेक असिस्टेंट फॉब्लाइंड इफ यू आर नीम विवर और वाट वीडियो तो प्लीज कीप वाचिंग वीडियो और सब्सक्राइब आर चानल फो लटेस्ट टेक्नोलोजी टीटोरियल वेलेबल अवीडियोड चानल दोस्तों काईबो के बेसिक टीटोरियल के बाद कुछ यूजर्स की हमें रिक्वेस्ट आई कि वो लोग चाहते हैं इन्विजन याई को भी यूज करना हां कि अपर्चेस करना होगा अभी उसकी सम्मल सेज चल रहे हैं आप उसको प्रचेस कर सकते हो और काफी अच्छा अप्लिकेशन है काइब उसे कंपार नहीं करोंगा मैं से अप्लिकेशन को दूनों भी अप्लिकेशन अपने अपने वे बहुत बढ़ी अप्लिकेशन है तो रिगु फुन्क के बारे में जानते हो तो वीडियो को स्किप कर दी हाँ लेकिन जयते समय वीडियो को लाइक जरूर करके जाएएगा और आपकी बेसिक दूसर्स को insecure को यह चायी का साथ जरूर शेर की जाइएगा जाने तो इन्विजन AI के बारे में कुछ बेसिक इन्विजन AI आई आपको मिल जाएगा प्ले स्टोर में सर्च करना है इन्विजन AI और आगे इसका क्या इंटर्फेस है यह हम देख लेते हैं इसे ओपन करके चलते हैं इन्विजन AI में ठीक है तो पहले ही हमें लॉगिन करने के लिए कहता है तो हमें अपने मेल आड़ी से जो है इसे लॉगिन करना होगा तो हम इसे लॉगिन करेंगे प्लेट से लॉग इन कर सकते हैं। फेस्बॉक से लॉग इन कर सकते हैं। ठेकें, इमेल से लॉग इन कर सकते है, तह हम लोग गूगल से करेंगे। Google Play Services Google Play Services on top Start the Life of Blind Tech Assistant for Blind Google Play Services Envision AI Login with Google 囪न We have introduced a new feature that can read English or other Latin script-based languages offline तो इसकी कुछ परमिशन से हम लोग अलाओ करेंगे मैंने अपना एक mail ID से लिख कर लिया है तो अलाओ करता हूं मैं ठीक है तो इसको हम फिलाल कैंसर कर लिखा है अब अप्लिकेशन जो हमारा लोग इन हो चुका है मेरे mail ID से तो हर बार आपको मैं बताता हो कि back home overview के उपर कुछ tabs है इसमें तो इसमें आपको tab ज़रूर मिलते है तीन टैब जनरल help और text तीन टैब होते हैं लेकिन यह tab आपको मिलेंगे top right middle top और top left में ठीक है तो top right में देख लेते कौन सा tab है help का tab है general tab top middle में जो है general का top है selected text tab sorry top middle में जो है general का tab है और left में जो है text का tab है यहां पर हमें क्या-क्या options मिलते हैं वह हम लोग देख लेते हैं ठीक है तो text ट्वाले option में क्या-क्या options हम देख लेते हैं पहले आगे swipe करेंगे general help magnifier button ठीक है यह text ट्वाले option में आपको magnifier का option मिलता है flash light on-off option मिलेगा start reading instantly इसका मतलब यह होता है कि आप यहां पर तुरंत image निकालके read कर सकते है read document में आपके पास जो document होगा वहां से read कर सकते है ठीक है तो यह जो read document में जाके आप अपने multiple pages वाला जो document होता है वो पढ़ सकते है ठीक है टेक्स वाला हम लोगों ने देख लिया मैं आपको बाद में और भी इसके बारे में options बताऊंगा लेकिन आगे हम लोग general tab भी देख लेते हैं इसमें क्या-क्या options है ठीक है general पर select करूंगा अब general में आपको क्या-क्या options मिलते हैं वह देख लेते पहले यह option है turn flash on यहाँ भी आपको flash light की ज़रुत पर सकती तो flash light on करने की ज़रुत परती है तो आप on कर सकते हो describe scene मतलब की आपके सामने क्या-क्या चीज़े है आप image क्लिक करके जो है आप इससे जान सकते हो ठीक है detect color है आप color जो है जान सकते हो इससे scan barcode है जो भी आपके पास barcode के लिए अगर कुछ होगा तो आप इससे जो है बार कोड स्कैन कर सकते हो envision को teach कर सकते हो ठीक है envision को teach करना मेंस जो है आगर आप अपनी image निकालते हो और इसमें आप नाम लिख दोंगे कि यह इस चीज की आपकी image है तो next time जब आप अपनी image निकालोंगे तो यह आपको खुद बता देगा कि यह आपकी image है करके ठीक है तो यह होता है इतना ही है अब हम लोग चलेंगे help tab में help tab में देख लेते हैं क्या क्या options है help में आपका account है account details आप अपनी देख सकते हो वो तो कुछ देखने की ज़रुत नहीं है आपको तो अपने account के बारे में almost पता ही होता है आप अपना subscription जो यहां पर चेक कर सकते हो आपको subscription कैसे check करना यह यहां से देख सकते हैं आप अपना subscription में हम लोग देख लेते हैं क्या क्या options है restore है summer sale अभी फिलाल चल रही है अब यहां पर इसके सारे subscription plans है monthly subscription and vision AI 30% off 48.30 ठीक है monthly subscription 48 रुपीज है अभी में वीडियो बना रहा हो तो अभी यह sale में है इसके लिए हाँ पर 48 है तो यह 69 रुपीज हो जाता है इसका आगे बढ़के annual subscription and vision AI 50% off 345.00 most popular annual subscription 345 रुपीज है यह भी आप purchase कर सकते हो एक साल के लिए है तो आप यह जरूर कर सकते हो क्योंकि यह popular है और काफी किफायती भी है lifetime subscription and vision AI 20% off 4792.00 ठीक है यह 20% off 4792 तो यह इसके कुछ प्लान से आप अपने साब से जो है कर सकते हो ठीक है और अगर आपका subscription है और वो वर्क नहीं करते हैं पर रिस्टोर का बटने देखिए कर देंगे कर देंगे इस ने कहां रिस्टोर पर्चस सक्सेस्फुल मतलब कि मेरा जो पर्चस है और मैं कर चुका हो तो मुझे करना था मैं रिस्टोर कर दिया तो मेरा पर्चस में यहां पर दिखाएगा मतलब यह अप्लिकेशन अप्लिकेशन है मेरे लिए काम करेगा ठीक है करेंगे अब यह इन विजन ग्लासेस अब प्री ओर कर सकते हैं इसके लिए फिलाल तो करना नहीं है और आपको सजिस्ट भी नहीं कर रहा हो मैं रिकमेंड भी नहीं कर रहा हो आप इन विजन की ग्लासेस प्री ओडर करें यह सेल के बारे में डिटेल है ठीक है आगे हल्प का जो टैब है उसके एक्चल मेन्यू से देखते हैं टिटोरियल्स रीड कर सकते हो इन विजन को कैसे यूज करना है रिट बैक दे सकते हो यहां से इन विजन के बारे में अगर कुछ प्रॉलम आ रही है आपको तो कॉल के लिए रिक्वेस्ट कर सकते हो आपको कॉल आ जाती है और मुस्ट तीन दिन में तो आपको कॉल आही ज ठीक है Off-line recognition के लिए इसको आप अपने इसाब से adjust कर सकते हो मैं ने तो अफियों। ठीक है ka Automatic Language Detection, इसको भी आपने इसाब से just कर सकते हो ठीक है तो इसको on कर लेते है text to speech की setting आपको यहां से करनी होती है कि टेस्ट तो प्टमस की setting जाएंगे Google text to speech engine signal ऍश missions एटक्ट मैं ने आप और वी एजिड करूंगे है अगर आपके पास Auto DTS इंस्टॉल हो तो आप Auto DTS को सेट कर सकते हैं, आगे इसमें और भी कोई options नहीं है, Help Tab से हम बाहर चलेंगे, अब हम लोग फिर से General Tab में चलते हैं, यहाँ पर देख लेते हैं क्या-क्या options हैं, अब यहाँ पर कुछ options हम लोग ने पहले देखे थी, Describe Scene और यहाँ पर है कि आपको फ्लेश लाइट टरन अन करने के लिए option मिलेगा, ठीक है, फ्लेश लाइट ओन है में इसको फिलाल ओफ कर लेता हूं, यहाँ पर डिस्क्राइब सीन है, आपके सामने अगर कोई चीज है या कुछ भी आपको डिस्क्राइब करना है, मतलब को किसी च चीज की आपको इमेज निकाल सकते हो, आपको यह बताएगा कि क्या चीज है, ठीक है, तो हम लोग जो है भी कलर को एक बार ट्राइ करके देखते हैं, क्या एक कलर बूलता है, तो देखते हैं, मैं अपने शर्ट का जो है कलर देखता हूं, इसने बता दिया, scan barcode का यहाँ पर option आपको मिलता है, barcode scan कर सकते हो, teach invasion कर सकते हो, मतलब कि आप teach invasion जब करोंगे, तो यहाँ पर जो है, आप इमेज निकालोंगे, जैसे आप अपनी इमेज निकालोंगे, तो आपको अपना नाम यहाँ लिखना है, अगर किसी चीज की इमेज निकालोंगे, त तो जनरल में इतना ही है अब हम लोग चलेंगे टेक्ट में चलते हैं क्योंकि सबसे जादा इंपॉर्टन्ट यही है है अम लोगों के लिए टेक्ट में चलते हैं अब यहां पर बैसिकली आपको कुछ ऑप्शन्स मिलते हैं वो दिखा देता हूं करें मैग्निंफायर है अगर आप लविजैन हो तो आप जुम करकी देख सकते हो तीक हो क्लिक करें कि है मैं मेडिया वॉल्यूम कम लेता हूं क्योंकि साउंड आएगा असके प्रोसेसिंग आप अब इसका मैं पहली सबसे लास्ट जाता है तूब है अब करके रख सकते हो ताकि आपको फीडबैक मिलता रहे मैं off करूँगा क्योंकि copyright का issue हो सकता है इसके लिए हम लोग इंसेंटली रीड करके देखेंगे start redeem पर क्लिक कर रहा हूं है देखते है रीड करता है यह नहीं ठीक है तो यह इंसेंटली भी रीड कर लिया इसके तो यह एक ग्यास का पेपर है मेरे हाथ में जो एच्पी ग्यास का पेपर है तो इसने इंसेंटली की रीड करके बता दिया तो आप लोग ने देखा होगे कितना फास्ट फ्रेडवेक इसका अब यहां पर रीड डॉकुमेंट का option है start reading instantly के बाद रीड डॉकुमेंट हम लोग फ्लैश को off कर देते है ठीक है रीड डॉकुमेंट पर आपको क्लिक करना है इंपर्ट फाइल का option मिलता है उस पर हम लोग जो है टैप करेंगे अब यहां पर जो है आपको आपका जो फाइल मेनेजर यह उपन हो जाएगा और यहां पर से आपको एक PDF कोई भी लेनी है या फिर कोई भी आपको आपका डॉकुमेंट जो है सिलेक करना है यह रीड करेंगा ठीक है तो देखते हैं आगे एक मराथी PDF है इसको इसलेक कर लेते हैं देखते हैं आगे का अपके एक माराज कोई पाटन के बाद देख लेते हैं और कौनकोन से अप्शन है इसमें इसमें नेक्स्ट पेज है जैसे आप क्लिक करोंगे तो आप अगर इसमें ज्यादा पेज इसमें देख लेते हैं हम लोग कितने पेजस है ठीक है वन अफ सेवंटीन है इसने तुरंत पेज हमारे स्कान कर लिए है तो आपको अगर वन पेज से डो नमबर वाले पेज पर जाना है तो आपको नेक्स्ट ठीक है और अगर आपको पेज जम करना है वन से डिर्क फाइब नमबर वाले पेज पर जाना है तो यहां पर आपको जम टू पेज पर जाके फाइब नमबर डान ला है तो आप उस पेज पर पहुंच जाओंगे अब देख लेते हम यह प्ले होता है यह नहीं तो यह इस तरह से रीड करता है तुरंत रीड करके बता देगा आपको यह मैंने एक पीडियाप से लिए ता मराथी पीडियाप है यह तो इसने चेप पढ़के बता दिया आगे देख लेते हैं और क्या क्या ओप्शन से जम लोग ने देख लिया एक्स्पोर्ट का कर सकते हैं यह से देखते हैं तो इसमें इतना ही है हम लोग जो है बैक करेंगे यह से आप फोटो जो है टेक करके भी मतलब फोटो क्याप्चर करके भी आप इमेज पढ़वा सकते हम लोग ने रीड इंस्टंट्ली देखा था इमेज की फोटो निकाल कर मतलब की कोई भी डॉक्मेंट आपके सामने है उसकी इमेज निकाल कर भी आप पढ़ सकते हो अब इहां पर इम्पोर्ट इमेज का ओक्शन है अब मेरे पस टेक्स वाली इमेज तो National अपने फोन में तो आपके बास इमेज है तो आप यहां पर इमेज इंपोर्ट कर सकते हैं यहां पर जैसे आप टैप करोंगे तो आपके सामने आपका फाइल मनेजर ओपन होगा जो भी फोल्डर में आपका इमेज है आप वह इमेज यहां पर लेकर आप वह रीड कर सकते हैं उसी तरह से इमेज भी रीड करेगा । ठीक है तो बसकल्च कर देते है। तो बीजिन वें इतना ही है। बहुत ही बेसिक एप्लिकेशन बहुत ही यूसफुल है, बस इतना ही है कि इक पर्चेस एप्लिकेशन है। और पर्चेस करने के बाद ये काफी बेनिफिट देता है आपको काफी यूसफूल है तो मैं तो रेक्मेंड करूंगा आप एरली प्रैंड जो है इसमें ले लीजे और आपको अगर रेगुलर्ली इमेज पढ़ना है या फिर सीन को डिस्क्राइब करना या फिर कलर आपको देखना है तो सारी चीज़े जो है इन्विजन या बड़े अच्छे से कर देता है और भी काफी अच्छे-च्छे फीचर्स इन्विजन AI में आने वाले हैं तो आप इस वीडियो को देखिए लाइक कीजिए शेर कीजिए फ्रे